Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. स्वागत है सभी प्यारे प्यारे बच्चों आपका, और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अर्धवार्षिक परीक्षा कक्षा बारहवीं के पेपर का हल। तो आपके सामने यहाँ पेपर आज दिखाई दे रहा है, आज ही इस पेपर का, आज ही ये पेपर हुआ है। ओके, आज तारीख है 9 जनवरी 2023। तो 9 जनवरी 2023 को ये पेपर संपन्न हुआ है पहली पारी में विषय गणित का। तो आइए देखते हैं 80 पूर्णांक किसका है और हम अब इसको हल करेंगे, बारी बारी से इसके सभी प्रश्नों का हम हल करेंगे। चलिए तो देखिए सबसे पहला प्रश्न जो आपके पास है कह रहा है कि y f x, पहला क्वेश्चन दिया गया आपके पास में f x equal to three x के द्वारा परिभाषित फलन फलन आपके पास में है। तो एकदम सरल तरीके से मैं इसको आपके सामने सॉल्यूशन करवाऊंगा, देखिएगा आप बड़े मजे के साथ बैठिए। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, f x equals to three x का जो है वो हल क्या है, f x equal to three x. तो चलिए अपन ने फलन लिख लिया, एफ एक्स इक्वल टू हमारे पास थ्री एक्स है, इसको हमने डिफरेंशिएट कर दिया। एफ डैश एक्स जो है वो ग्रेटर देन थ्री आ चुका है, एफ डैश एक्स जो है वो greater than equal to three आ चुका है, मतलब ग्रेटर देन जीरो। तो एक तरीका तो ये है, और दूसरा तरीका मतलब ग्रेटर देन जीरो मतलब कैसा है, ये वर्धमान है, और वर्धमान मतलब एकदम एक फ्लो से बढ़ेगा या एक फ्लो से घटेगा, एक तरीके से ये कह लीजिए एक फ्लो में जाएगा, सिंगल फ्लो फंक्शन है। दूसरा तरीका, इसका बेस्ट तरीका ये है कि आप y equal to three x का ग्राफ बना लीजिए। तो y equal to three x देखिए कुछ इस तरीके से जाएगा, तो ये एक है कि हर बिंदु पर इसका आपको इनपुट पे आउटपुट मिलेगा, तो ये एक भी है और साथ ही साथ आच्छादक भी है। तो ऐसा फलन क्या कहलाएगा, ये एक भी है और आच्छादक भी है। एक क्या लिखा है, एक है, आच्छादक है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या होगा, आ, A option is the correct answer, एकाकी तथा आच्छादक। ओके, तो टिक कर लीजिए, इसका पहला आंसर है एकाकी तथा आच्छादक, ए आंसर। अब हो सकता है आप लोगों ने कई अलग अलग तरीके से सॉल्व किया हो। अब y equal to three x जो फंक्शन होता है, अब y is equal to three x जो अपने पास में फंक्शन है, ये अब इसका ग्राफ बनाइए, सबसे बेस्ट टेक्निक है इसका ग्राफ बनाइए। तो ये स्ट्रेट लाइन है, तो स्ट्रेट लाइन कितने इनपुट कवर कर रही है, सारे इनपुट, तो ये एक ही भी है, हर बिंदु पे आउटपुट मिलेगा और आच्छादक भी है, तो इसका आंसर करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर ए, एक ही आच्छादक। चलिए अगला क्वेश्चन भाई, टेन इनवर्स रूट थ्री, तो टेन इनवर्स रूट थ्री कितना होता है, डायरेक्टली होता है पाई बाई थ्री और minus sec inverse minus two, तो सेक इनवर्स माइनस टू का फॉर्मूला होता है pi minus sec inverse two, क्योंकि sec inverse minus theta equal to pi minus sec inverse theta, तो पाई बाई थ्री और माइनस ये हो जाएगा पाई माइनस सेक की वैल्यू टू कहाँ पे होती है, पाई बाई थ्री पे। ओके, तो पाई बाई थ्री और minus pi minus pi by three कितना हो जाएगा, टू पाई बाई थ्री, तो pi minus two pi by three answer कितना आ जाएगा, माइनस पाई बाई थ्री। तो इसका आंसर आ है A two pi by three. Tick कर लीजिए जल्दी से, इसका आंसर है माइनस पाई बाई थ्री।
चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है कि A I J M cross N एक क्षैतिज आव्यूह होता है। देखिए क्षैतिज आव्यूह तब होता है जब क्षैतिज आव्यूह में तब हुआ करता है क्षैतिज आव्यूह जिस समय आपके पास में ये इस तरीके का स्ट्रक्चर बनता है, मतलब कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बना करता है। तो एक क्षैतिज आव्यूह का एग्जाम्पल लिख लीजिए, तीन चार दो और दो तीन पाँच, ठीक है ना। तो ये क्षैतिज आव्यूह है। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे कितना दिख रहा है, यहाँ पे एक रो है दो और कॉलम है तीन। तो अगर कॉलम का मान ज़्यादा होगा तो कॉलम का मान, इसमें रो कितना है एम, कॉलम कितना है एन, तो एम से एन बड़ा होना चाहिए, एम से एन क्या होना चाहिए बड़ा। तो इसका आंसर आ होगा, एम की वैल्यू कम एन की वैल्यू बड़ी। अगर नंबर ऑफ कॉलम ज़्यादा है तो क्षैतिज आव्यूह होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा मिस्टेक थी इसको मैंने फिर रेक्टिफाई करवाया था इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे अपने पास में ये सिचुएशन बन गई है, ओके ये सिचुएशन बन चुकी है। तो इसका अब यदि इसको सॉल्व किया जाए तो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ सारणिक करना था, तो आपने सारणिक ले लिया है। तो सारणिक के बाद इसको सॉल्व करते हैं तो देखिए थ्री वन या थ्री और माइनस का x square equal to three one या थ्री माइनस का कितना हो जाएगा अपने पास चार और दो आठ, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, एक्स स्क्वायर इक्वल टू आठ आ गया। तो आठ का रूट कितना होता है टू रूट टू, तो आंसर होगा इसका plus minus two root two, यानी कि आंसर नंबर सा हो जाएगा इसका। <clears throat> ओके, इसका आंसर कितना हो जाएगा सा। देन इसके बाद एक वृत्त की त्रिज्या r equal to six centimetre r के सापेक्ष क्षेत्र में फल में परिवर्तन की दर। तो आप लोग जानते हैं एरिया बराबर कितना होता है पाई आर स्क्वायर, तो D A by D R equal to कितना हो जाएगा two pi R. Okay, two pi R हो जाएगा और आर इक्वल टू कितना दिया गया छः, तो दो पाई गुणे छः बराबर आंसर इतना हो जाएगा बारह पाई। तो इसका आंसर देखिए बारह पाई करेक्ट आंसर होगा इसका बी बारह पाई। ओके, तो इसका आंसर टिक कर लीजिए, बी आंसर है बारह पाई। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कह रहा अवकल समीकरण की घात क्या है। भाई सबसे पहले देखिए कोटि, देखिए कोटि हाईएस्ट इसकी कितनी है टू। ओके, कोटि हाईएस्ट है टू। और देखिए यहाँ पर घात, घात मैंने बताया था घात देखने के लिए फंक्शन जो है डी बाई डी एक्स जो है साइन के अंदर है, तो आंसर होगा इसका दा, परिभाषित नहीं है। इसकी जो कोटि होगी, कोटि तो दो है मगर इसकी घात परिभाषित नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन है question number two. Question number two है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। यदि ए वन टू थ्री है, एक मिनट तो मैं, मैं यहाँ सोल्यूशन बना रहा हूँ तो मैं आपके सामने पहले आंसर लिखते जाता हूँ। इसमें आंसर नंबर वन है, तो सबसे पहला जो है आंसर नंबर वन में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चल रहे हैं, ओके, फर्स्ट का क्या है आ, यानी कि ए, और फिर सेकंड क्वेश्चन जो है उसका आया है मेरे पास कितना, उसका आया है माइनस पाई बाई थ्री।
ठीक है ना, माइनस पाई बाई थ्री मतलब किसका है, इसका भी है ए। फिर इसके बाद जो थर्ड आया है, थर्ड का आया है एम लेस देन एन, यानी ए आया है और एम लेस देन एन। फिर फोर्थ का आया है मेरे पास कितना, plus minus two root two, जिसको आप क्या बोल सकते हैं, सी। और फिर इसके बाद जो फिफ्थ क्वेश्चन आया है हमारे पास कितना आया है, बारह पाई हो जाएगा, तो बी यानी कि ट्वेल्व पाई। और फिर हमारे पास कितना है, छठवां क्वेश्चन जो है अवकल समीकरण का, इसका आया है डी, ठीक है ना, जिसका नाम है परिभाषित नहीं, परिभाषित नहीं। चलिए, तो ये तो हो गया कौन से, आंसर नंबर वन हो चुका है एमसीक्यू, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कर चुके हुए हम लोगों ने। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर जो टू था वो था क्या, फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब कि रिक्त स्थान हमसे पूछे गए थे। आइए रिक्त स्थान करते हैं। तो रिक्त स्थान का पहला सवाल है, यदि a बराबर वन टू थ्री है और वन टू वाले तुल्यता संबंध कितने होंगे। तो आपको a equals to one two three दिया गया है, ओके, तो a इक्वल्स टू दिया गया है set of one comma two comma three, और आपको बताना है तुल्यता संबंधों की संख्या जिसमें वन कॉमा टू आ रहा हो, ठीक है ना। तो वन कॉमा टू आना संभव है। तो देखिए तुल्यता संबंधों की संख्या बनानी है तो हम इसके अंदर कौन-कौन से तुल्यता संबंध बना सकते हैं। तो पहला संबंध आर वन ले लीजिए, तो आर वन में क्या आएगा, वन वन आएगा, टू टू आएगा, और कौन आएगा, थ्री थ्री आएगा। One one two two three three, और फिर इसके बाद देखिए वन टू भी आएगा, और इसके बाद टू वन भी आएगा, क्योंकि वन टू बोला है, टू वन भी बोला है। ओके, वन टू हो गया, टू वन हो गया है। अब देखिए तुल्यता संबंध जो होता है संक्रमक भी होता है, तो यहाँ पे वन टू हो गया, टू वन हो गया, ठीक है। एक तो संबंध हमारे पास ये हो गया, और इसमें कोई चीज़ टूट तो नहीं रही है ना, नहीं, तो एक संबंध हमारे पास ये हो गया। चलिए are to लीजिए, are to में हमारे पास है one one two two three three, okay, और यदि वन टू है तो टू वन तो होगा ही, और अगर वन थ्री है तो थ्री वन भी होगा। तो एक सिचुएशन बन गई, वन थ्री है तो थ्री वन भी होगा। अब एक चीज़ देखिए यहाँ पे कि आ, <clears throat> क्या ये संक्रमकता को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यहाँ पे थोड़ा हमको ध्यान देना पड़ेगा कि क्या कहीं पर कोई चीज़ टूट तो नहीं रही है। तो देखिए थ्री वन और वन थ्री, थ्री थ्री हो गया है, बट देखिए थ्री वन और वन टू है, थ्री वन और वन टू है, मतलब थ्री टू होना चाहिए, तो थ्री टू भी होना चाहिए और टू थ्री भी होना चाहिए। इस तरीके से हमारे पास ये संबंध टोटल बन जाएगा। तो हमारे पास टोटल इतने कितने संबंध बनेंगे, आंसर आएगा इसका दो। तो करेक्ट इसका आंसर क्या आएगा, दो। ओके, तो इसका जो आंसर बनेगा टोटल इस प्रकार से कितने संबंध संभव होंगे, दो संबंध संभव होंगे। चलिए बहुत बढ़िया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट कर लिया है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड का सेकंड पार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि cos inverse cos of seven pi by six का मान कितना होगा। तो cos inverse cos of seven pi by six, तो इसको हम लिख सकते हैं cos inverse cos of pi plus pi by six, क्योंकि cos of pi plus pi by six, तो cos of okay cos inverse cos of कितना हो जाएगा। देखिए कॉस पाई प्लस थीटा बराबर होता है कितना, minus cos theta, minus cos pi by six. Okay, तो cos inverse minus cos pi by six को इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, cos inverse minus cos pi by six को cos inverse minus cos pi by six, और अब इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, cos inverse minus theta equal to pi minus cos inverse theta, और थीटा की जगह कौन बैठा हुआ है, cos pi by six. Okay, तो ये कितना हो जाएगा, pi minus pi by six, answer कितना आएगा इसका, फाइव पाई बाई सिक्स। तो आंसर नोट कर लीजिए इसका फाइव पाई बाई सिक्स। हम्म, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में आंसर भी मैं टिक करते जाता हूँ। तो वन टू वाले समतुल्यता संबंधों की संख्या दो है और यहाँ पर इसका मान कितना आ चुका है, फाइव पाई बाई सिक्स आ चुका है। और यहाँ पर इसके संबंध, ये तो रटा हुआ क्वेश्चन है, इसका आंसर कितना होता है पाँच सौ बारह। ओके, तो क्वेश्चन नंबर थ्री में कह रहा है जीरो और वन वाले संबंधों की संख्या कितनी होगी, सॉरी वो कोटि वाले जीरो और वन वाले हैं तो तीन क्रॉस तीन के लिए, तो तीन क्रॉस तीन के लिए आंसर आया था। थ्री क्रॉस थ्री के लिए क्या सिचुएशन बनी थी, थ्री क्रॉस थ्री के लिए जो अवयवों की संख्या होती है वो कितनी होती है, टू की पावर एट, और टू की पावर एट इक्वल टू कितना आया था, पाँच सौ बारह। तो इसका करेक्ट आंसर होगा पाँच सौ बारह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी हो गया। फिर एक तीन क्रॉस तीन की कोटि के लिए वर्ग आव्यूह हो तो के ए का मान कितना होगा, तो आंसर के की power cube into determinant A. Okay, इसका आंसर आएगा के की power cube into determinant A, तो फोर्थ का आंसर हो जाएगा के की power cube determinant of A सारणिक ऑफ ए। पांचवा क्वेश्चन पढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या कहा गया है, x की वैल्यू जीरो से पाई के लिए कॉस x कैसा फलन कहलाता है। देखिए जीरो से लेके पाई में अगर कॉस का ग्राफ देखते हैं तो किस तरीके से जीरो से लेकर के पाई के लिए कॉस का ग्राफ आप देखते हैं तो कैसा फलन आता है, तो जीरो पे वन होता है और पाई पे घटता ही जाता है, मतलब वैल्यू x की बढ़ने के साथ x की वैल्यू बढ़ती है और y की वैल्यू घटती है, तो ऐसे फलन को हम बोलते हैं ह्रासमान फलन।
ओके, ऐसा फलन क्या कहलाता है? ह्रासमान फलन। तो आंसर में लिख लीजिए, फोर्थ, फोर्थ का आंसर कितना होगा? फोर्थ का आंसर होगा डिक्रीजिंग फंक्शन या ह्रासमान फलन, क्योंकि इसकी कॉस की वैल्यू आप देख लीजिए, कॉस की वैल्यू जो होती है जीरो से लेकर के पाई तक में घट रही है। ओके, यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे कितना है, ये पाई है। ओके, तो कॉस की वैल्यू लगातार घट रही है, इसलिए फंक्शन कैसा होगा? ह्रासमान फलन। और आप चाहें तो इसको वो भी करके निकाल सकते हैं, आप उसको डिफ्रेंशिएट कर दें, अवकलन करके भी आप इसका निकाल सकते हैं, वो एक सिंपल मेथड जो है वो भी आप लगा सकते हैं। चलिए, तीन कोटि वाले किसी अवकल समीकरण के विशिष्ट हल में उपस्थित स्वेच्छ अचरों की संख्या। देखिए विशिष्ट हल में अचर कुछ नहीं होते हैं, सामान्य हल में अचर हुआ करते हैं मगर विशिष्ट हल में अचर नहीं होते हैं। तो आंसर छठवें का क्या आएगा? छठवें का आंसर आएगा कोई अचर नहीं होगा, कोई अचर नहीं होगा। अतः संख्या पूछी गई है तो हम संख्या क्या बताएंगे? जीरो। संख्या कितनी बताएंगे? जीरो, ठीक है ना। सातवां क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन है, <clears throat> सातवां क्वेश्चन आपसे पूछा गया, देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बिंदु दो तीन चार और चार एक माइनस दो को मिलाने वाले सदिश का मध्य बिंदु। तो यहाँ पे आपके पास एक बिंदु है, बिंदु दो तीन चार, और दूसरा बिंदु है चार चार एक दो, और आपको यहाँ मिड पॉइंट निकालना है। तो देखिए मिड पॉइंट यहाँ पे कितना निकलेगा, दो प्लस चार छः, दो प्लस चार, दो प्लस चार हो गया कितना, छः बटे दो, यानी कि तीन कॉमा तीन प्लस एक चार का दो, और चार माइनस दो कितना हो गया दो, उसका आधा हो जाएगा एक। ओके, तो इसका जो सदिश बन जाएगा, सदिश का मध्य बिंदु है तीन दो तीन चार तीन दो तीन चार चार एक माइनस दो को मिलाने वाले सदिश का मध्य बिंदु है। तो दो और चार का आधा तीन आ जाएगा यहाँ पे आंसर में, तीन और एक चार का आधा दो आ जाएगा, और चार में से दो गए दो का आधा एक आ जाएगा। तो आंसर इसका कितना होगा, तीन दो एक। तो चलिए सातवें क्वेश्चन का आंसर लिख लीजिए, तीन कॉमा दो कॉमा एक। तो ये होगा क्वेश्चन नंबर दूसरा। अब आता है इसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरा, और क्वेश्चन नंबर तीसरा जो था हमारा वो था एक शब्द में उत्तर। एक शब्द में उत्तर देना है हमको, ठीक है ना, एक शब्द में उत्तर दीजिए। आइए एक शब्द में उत्तर देते हैं। चलिए पहला देखिए, समुच्चय एक दो तीन पर तत्समक संबंध लिखिए। तत्समक संबंध का मतलब क्या होता है भाई? तत्समक संबंध, आइडेंटिटी रिलेशन। समुच्चय एक दो तीन पर तत्समक संबंध लिखिए, आइडेंटिटी रिलेशन लिखिए। आइडेंटिटी मतलब खुद का खुद के साथ संबंध लिखिए, तो उसको आइडेंटिटी रिलेशन बनेंगे। तो ये क्या बनेगा, one comma one, two comma two और थ्री कॉमा थ्री। यस, तो ये कहलाएगा आइडेंटिटी रिलेशन, ठीक है ना। तो पहले का आंसर लिख लीजिए one comma one, two comma two, three comma three.
One comma one, two comma two और थ्री कॉमा थ्री, ये बन जाएगा इसका तत्समक संबंध। चलिए बी क्वेश्चन देखिए। बी क्वेश्चन है कॉट इनवर्स रूट थ्री का मुख्य मान लिखिए। बहुत ही सिंपल है। कॉट की वैल्यू रूट थ्री कहाँ पे होती है? पाई बाई सिक्स पे होती है। ओके, कॉट की वैल्यू रूट थ्री कहाँ पे होती है? पाई बाई सिक्स पे। हम्म, किसी आव्यूह में दो अवयव हैं, इनकी संभव कोटियां लिखिए। तो दो अवयव होने के लिए संभव कोटि या तो एक क्रॉस दो होगी या दो क्रॉस एक होगी, ठीक है ना। अगला, यदि e की पावर y बराबर e की पावर कॉस x है तो डी बाई डी एक्स का मान कितना हो जाएगा? तो डी बाई डी एक्स जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? E की पावर कॉस x और कॉस x का कितना हो जाएगा? माइनस साइन एक्स, ठीक है ना, ये हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अवकल समीकरण d x square d y d d x square d y d x square की घात लिखिए। तो यहाँ पर देखिए इसकी घात कितनी है, जो हाईएस्ट टर्म आ रहा है वो ये है और इसकी घात एक है, तो अतः इसकी जो घात होगी वो क्या होगी? एक होगी। यस, तो इसकी घात कितनी होगी? एक होगी। चलिए अगला क्वेश्चन है, सदिश A I cap plus J cap plus two K cap की दिक् कोसाइन लिखिए। तो आप जानते हैं कि दिक् कोसाइन कितनी होती हैं। दिक् कोसाइन जो होती हैं, दिक् कोज्याएँ होती हैं। दिक् अनुपात सबसे पहले देख लीजिए इसके, इसके दिक् अनुपात कितने हैं? एक एक दो। तो मतलब इसका जो ए दिया है और जो बी दिया है वो सी दिया है, पहले उसको अपन परख लें कि ए का मान कितना दिया है। ए का मान है वन, बी का मान है वन और सी का मान कितना है टू। तो इसका जो दिक् अनुपात होगा एल बराबर एक बटे under root A square plus B square plus दो स्क्वायर चार पाँच और छः, एक बटे छः, एम बराबर कितना होगा एक बटे रूट छः और एन बराबर कितना होगा वो हो जाएगा दो बटे रूट छः। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? इसका आंसर आ जाएगा जो इसके पेयर बनेंगे one by root six, one by root six और टू बाई रूट सिक्स, ये इसके आंसर्स बनेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, बिंदु X one Y one Z one तथा X two Y two Z two को जाने वाली रेखाओं का कार्तीय रूप। तो इसका कार्तीय रूप बनाना है, दो बिंदु से जाने वाली रेखा का कार्तीय रूप, तो x minus x one upon x two minus x one equal to y minus y one upon y two minus y one equal to z minus z one upon z two minus z one, ये इसका कार्तीय रूप है, ठीक है ना। फिर इसके बाद आता है सही जोड़ी बनाइए। चलिए तो बहुत ही सिंपल सवाल आया था। ओके, कॉट एक्स का देखिए सही जोड़ी बनानी थी अपन को, तो कॉट एक्स का कितना होता है लॉग साइन एक्स, तो पहले का क्या बन जाएगा? पहले का बन जाएगा घा, क्योंकि कॉट एक्स का लॉग साइन एक्स हो गया। फिर टेन एक्स का क्या होता है भाई लॉग सेक एक्स, तो दूसरे का क्या बन जाएगा? दूसरे का बन जाएगा का खा गा घा अंगा, ये अंगा, ठीक है ना। और फिर तीसरे का d x upon x square plus a x का क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पे हो जाएगा log of x plus under root x plus square plus a square, तो तीसरे का हो जाएगा आ।
ओके, चौथा क्या है भाई साहब, d x upon x square plus a square. Okay, तो इसका कितना होता है one upon a tan inverse x upon a, तो चौथे का हो जाएगा चा। ओके, फिर x square plus a square का अंडर रूट, तो बहुत ही important formula, x by two under root x square plus a square plus a square by two log of x plus x square plus a square, मतलब पांचवें का हो जाएगा कितना इसका, पांचवें का हो जाएगा गा। ओके, और फिर x square minus a square का हो जाएगा कितना, one upon two a log x minus a x plus a, तो छठवें का इसका कितना हो जाएगा खा। तो ये आपके पूरे के पूरे हो गए आपके इंटीग्रेशन के। चलिए अब इसके बाद आता है सत्य असत्य, ठीक है, आइए देखते हैं सत्य असत्य पूछा गया है यहाँ पे, तो कैसे होगा सत्य असत्य ये देखेंगे। एक रेखा की दिक् कोसाइन एल एम एन है तो L square plus M square plus N square equal to zero, बिल्कुल गलत होता है, असत्य हो गया ये, तो ये क्या हो गया असत्य। चलिए <clears throat> दूसरा देखिए, सदिश योगफल के लिए साहचर्य नियम लागू होता है, सदिश योगफल के लिए साहचर्य नियम लागू होता है, बिल्कुल सत्य बात है भाई, A plus B equal to B plus A, हाँ बट एक मिनट, सदिश योगफल के लिए साहचर्य नियम और सदिश योगफल तीन में लागू होता है, तो A plus B plus C equal to A plus B plus C, बिल्कुल सही बात है, सदिश योगफल के लिए साहचर्य नियम तीन के लिए लागू होगा, ये सत्य होगा। चौथा, तीसरा, sine x plus cos x का उच्चतम मान रूट टू होता है, बिल्कुल गलत, उच्चतम मान अंडर रूट टू होता है, यहाँ पे तो टू दिया है तो गलत हो गया। यदि फलन किसी बिंदु पर अवकलनीय है तो वह उस बिंदु पर सतत होगा, बिल्कुल सही बात है, सतत होने वाला फलन ही अवकलनीय होता है। पांचवा, सभी आव्यूहों के व्युत्क्रम आव्यूह होते हैं, बिल्कुल गलत, कोई जरूरी नहीं है, असत्य, सभी आव्यूहों के व्युत्क्रम आव्यूह नहीं होते हैं। सेक इनवर्स एक्स की मुख्य मान इतना दिया गया है, बिल्कुल गलत बात है, असत्य, जो इसका मुख्य मान होता है वो जीरो से लेकर के पाई तक हुआ करता है, तो ये कैसा कथन हुआ, ये असत्य हुआ। चलिए, तो ये हो चुका हमारा पहला पार्ट, इसमें हमने क्या कर लिए हैं, इसमें आपको ऑब्जेक्टिव कर लिए हैं और इसके पार्ट सेकंड को लेकर के हम थोड़ी देर में आपके पास आएँगे। तब तक आप पार्ट वन को एंजॉय करिए और इसमें अपने मार्क्स बताइए कमेंट बॉक्स में कि किसको कितने मार्क्स आए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।